नमस्कार दोस्तों, Railway Ki Pathshala में आपका स्वागत है। दोस्तों, यहाँ पर आप में से बहुत सारे हमारे साथी हैं जिनकी एक क्वेरी है कि जब उन्होंने फॉर्म भरा था तो उन्होंने सिग्नेचर जो किया था वो उनको याद नहीं है कि उन्होंने क्या सिग्नेचर किया था और वो भूल चुके हैं। और दोस्तों, सिग्नेचर जो है कितना इंपॉर्टेंस रखता है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा और उसका सोल्यूशन क्या है, आप कहाँ से पता लगा सकते हो कि आपने जो फॉर्म भरा था उस टाइम पे कौन सा सिग्नेचर किया था, ताकि आप जो आपका सीबीटी है, चाहे पीईटी हो, चाहे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो, उसमें वैसा ही सिग्नेचर करें ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं हो। चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसमें टेस्ट सीरीज लगाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ऐसे में दोस्तों, Railway group D के एग्जाम की तैयारी के लिए टेस्ट सीरीज लगाना बहुत ज़रूरी है। स्पेशली जो प्रीवियस क्वेश्चन है उनकी प्रैक्टिस कीजिए और रेलवे किस हिसाब से क्वेश्चन इस समय पूछ रहा है वो भी आपको बताना चाहिए। तो दोस्तों, आप Testbook के प्लेटफॉर्म पर सारे जो प्रीवियस क्वेश्चन हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे। तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक दिया गया है, आप हमारा coupon code RKP इस्तेमाल करके जो टेस्ट सीरीज है उसको डिस्काउंट में परचेज कर सकते हैं और आपकी रेलवे की जो एग्ज़ाम है उसको और बेहतरीन तरीके से तैयारी कर सकते हैं। चलिए आते हैं अपने टॉपिक पे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, बहुत सारी कमेंट्स हैं और जिनके माध्यम से आपने यहाँ पर पूछा है कि हमने जब फॉर्म भरा था तो हमारे पास जो सिग्नेचर अपलोड किया था वो भूल गए हैं। तो देखिए, आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आपको एक सिंपल सा बहुत ही ईजी आपको सोल्यूशन बताता हूँ। देखिए, जब आपकी एंट्री होगी ना, तो एंट्री होने के बाद जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो एंट्री करने के बाद आपका बायोमेट्रिक लिया जाएगा। बायोमेट्रिक में क्या होगा, आपका थंब इंप्रेशन लेके लिया जाएगा लेफ्ट अंगूठे का, और आपके कैमरे में आपकी फ़ोटो कैप्चर होगी। उसके बाद क्या होगा, आपको एक दूसरे साइड में भेज दिया जाएगा और वहाँ क्या होगा, आपसे सिग्नेचर कराए जाएंगे। लेकिन ध्यान रखना है, सिग्नेचर के आगे ऑलरेडी आपको करे हुए मिलेंगे, है ना, उसके सामने आपको सिग्नेचर करें, यानी कि जो सिग्नेचर आपने अपलोड किए थे ना फॉर्म भरते टाइम पे, वो आपको एक तरफ लिखे मिलेंगे और उसके जस्ट सामने आपको साइन करना है। तो आपकी जो प्रॉब्लम है ना वो सॉर्ट आउट हो गई है, कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत आपको बिल्कुल भी नहीं है। अब एक चीज़ और, बहुत सारे साथी ये भी यहाँ पर कमेंट कर रहे हैं कि अगर हम डिफरेंट साइन कर दें तो क्या होगा। देखिए, साइन वेरी इंपॉर्टेंट है। जब आप साइन करोगे तो वो आपका साइन सेम आपका फॉर्म भरते टाइम होना चाहिए, वही आपका फॉर्म सीबीटी एग्जाम में होना चाहिए, वही आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में होना चाहिए और वही डीवी एंड मेडिकल में होना चाहिए, ताकि आपकी जो भर्ती प्रोसेस है उसमें रेलवे को ये लगे कि आप एक जेन्युइन बंदे हो। नहीं तो आप डिफरेंट साइन करोगे, इसका मतलब ये है कि आप गलत तरीके से रेलवे में एग्जाम दे रहे हो। तो आपको विशेष ध्यान रखना है, जो साइन आपने फॉर्म भरते टाइम पे किया था वही आपको करना है, सेम वैसा वैसा। और बहुत सारे ये भी कमेंट कर रहे हैं कि हमने जो फॉर्म भरा था तो हमने ब्लॉक लेटर में साइन कर दिया था तो हमारा फॉर्म रिजेक्ट होगा। देखिए, स्टेटस ऑलरेडी आ चुका है कि आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है या एक्सेप्ट हुआ है, तो उसको आप देख लीजिए। और एक्सेप्ट हुआ है तो जैसे आपने जैसा जैसा साइन किया था ना, चाहे आपने ब्लॉक लेटर में किया हो, जैसा भी किया हो, वैसा ही आपको करना है। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। बाकी किसी प्रकार की और आपको समस्या है आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक खुश रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।